Har Har Mahadev, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं SSC जीके के बारे में। ऑलरेडी मैं आपको syllabus के बारे में जानकारी दे चुकी हूँ। 78 डेज़ के Target के हिसाब से भी वीडियो अपलोडेड है और daily Target में जो हम पढ़ते हैं उसमें 90 डेज़ में हमारा syllabus कंप्लीट हो रहा है, जिसमें कि daily Target में हम साथ में syllabus कंप्लीट करते हैं, चैप्टर वाइज पढ़ते हैं, वन शॉट क्लासेस भी देखते हैं और साथ के साथ एमसीक्यू Revision भी करके चलते हैं हर सेक्शन की। इसी के साथ हमने daily Target में 2000 एमसीक्यू क्वेश्चन भी किए हैं जो हमारे 2023 के सेक्शनल पेपर्स रहे हैं। 23 में पूछे गए टीसीएस के द्वारा 2000 क्वेश्चन हम ऑलरेडी इन 115 दिन के Target में पूरे कर लेंगे, यानी कि 90 डेज़ में syllabus कंप्लीट हो जाएगा। Syllabus में हमारे पास स्टैटिक रहता है जिसके सात सेक्शन हमारे पास होते हैं, यानी कि history, geography, economics, polity, biology, physics and chemistry. ये तो स्टैटिक का पार्ट हो गया। और करंट अफेयर्स में हम पूरे साल का यानी कि सितंबर टू सितंबर हमें करंट अफेयर पढ़ना पड़ेगा। लेकिन क्या ये syllabus कंप्लीट है? नहीं। SSC इसके अलावा भी बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनसे क्वेश्चन पूछता है और उनको कवर करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम उन सभी टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे जिनको कंप्लीट करने के बाद आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, यानी कि एवरेज से एक्सेप्शनल स्कोर कर सकते हैं और आप सेफ स्कोर में तो आराम से पहुंच ही जाएंगे। तो वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं वो हम एक एक करके समझेंगे और उनको हम कब पूरा करेंगे, कैसे कंप्लीट करेंगे, इन सब की जानकारी भी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। जो सबसे पहला टॉपिक है वो है government policies and scheme. SSC इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछता है, यानी कि स्टेट लेवल पे कौन सी पॉलिसीज़ और स्कीम है और सेंटर लेवल पे यानी कि नेशनल लेवल पे हमारे पास कौन सी पॉलिसीज़ और स्कीम है। इसमें से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बहुत ही कम चांसेस होते हैं। लेटली SSC इसमें जो है यूपीएससी या स्टेट लेवल एग्जाम का पैटर्न फॉलो करता है, यानी कि आपको इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए उस स्कीम के बारे में। दो तीन स्टेटमेंट आपको दे दी जाएंगी और उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है इस स्कीम के रिगार्डिंग। आपको इसी के साथ कुछ पास्ट की पॉलिसी और स्कीम भी आपको पता होनी चाहिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, जैसे कि अग्निवीर एक स्कीम थी, उससे अभी भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसी के साथ आ जाता है Indian institution and world organisations, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको हेडक्वार्टर पता होना चाहिए और उनकी कोर वैल्यू क्या है वो पता होना चाहिए और साथ में मेंबर कंट्रीज़ कितनी हैं ये सब चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। इन सब चीज़ों के लिए आपको नोट्स बनाने हैं, एक नोटबुक बनाकर रखनी है जिसमें आप सारी चीज़ों को नोट डाउन करेंगे। फिर आपके पास आते हैं डेज़ एंड इवेंट, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस दिन कौन सा डे बनाया जाता है, उसकी थीम क्या है। और थीम देखिए अब आपको 2023 वाली करनी पड़ेगी अगस्त से लेकर, और आपको कवर करना पड़ेगा 2024 की भी जो नई स्कीम रहेंगी, यानी कि मार्च 2 को क्या बनाते हैं, उसकी थीम क्या है, 18 को क्या होता है, 28 जनवरी को क्या होता है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फिर आता है हमारे पास स्पोर्ट्स और रिलेटेड पर्सन, यानी कि इस खेल से कौन जुड़ा हुआ है ये आपको पता होना चाहिए। जैसे कि मैं आप अगर आपसे कहूँ कि नीरज चोपड़ा किससे जुड़े हैं तो आप आराम से बता देंगे। एम एस धोनी, विराट कोहली का पूछूँ तो वो भी आप बता देंगे। तो SSC देखिए इतना तो बेवकूफ़ नहीं है कि आपसे इतने सिंपल क्वेश्चन पूछे। हाँ, कभी-कभी नादानी हो जाती है, लेकिन आपसे देखिए एथलीट के और इन डेप्थ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको पता होना चाहिए। यानी कि कई बार क्वेश्चन आता है कि इस साल इस पर्सन ने ये जीता, ये पर्सन जो है किससे रिलेटेड है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद है science, tech, apps and portal. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सी ऐप किससे रिलेटेड है, ये ऐप स्टार्ट करने वाला कौन सा स्टेट था, ये भी आपको पता होना चाहिए। फेमस प्लेसेस आपको पता होने चाहिए, ना सिर्फ भारत के बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट प्लेसेस कौन से हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। ऐसे ही फेमस पीपल हो जाते हैं। हिस्ट्री रिलेटेड तो आपको पता है, मैंने अपनी मेन बुक की पीडीएफ प्रोवाइड की थी, तो उसमें हमने इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ पढ़ा था जिसमें हिस्ट्री से जुड़े हुए सब लोगों के बारे में जाना था। इसी में हमारे गवर्नमेंट रिलेटेड भी आ जाते हैं, जिसमें हम देखिए, अ, सीएम स्टेट के हो गए, गवर्नर्स हो गए, उसके बाद में कैबिनेट मेंबर्स हो गए, मिनिस्ट्री के एसोसिएटेड पर्सन हो गए, वो सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और करंट में कौन सा बिजनेसमैन है, कौन सा बिलियनियर बना है, कौन सा उस लिस्ट में आया है, ये सब चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए। बुक्स एंड ऑथर के बारे में भी जानकारी रखनी है, जिसमें देखिए हम ईयरली बुक्स एंड ऑथर तो पढ़ेंगे ही, साथ में हमें क्या करना है, हिस्ट्री की इंपॉर्टेंट बुक्स और स्टैंडर्ड बुक्स जो होती हैं उनके ऑथर के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। अवार्ड्स एंड ऑनर में हमारे पास नेशनल लेवल पे भी आ जाएंगे, इंटरनेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल जैसे वेप्था हो गए, ग्रैमी हो गया, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, नोबेल प्राइज़ पता होना चाहिए। और नेशनल लेवल पे हमारे पास सारे जो जैसे दादा साहेब फाल्के अवार्ड हैं, और इसी के बाद हमारा पद्मश्री, विभूषण, भूषण और भारत रत्न, ये सब भी आपको पता होना चाहिए। कितने लोगों को मिला है वो भी पता होना चाहिए, इनके नंबर भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में देखिए फेस्टिवल आपको पता होना चाहिए, नाम क्या है, कहाँ उसको सेलिब्रेट किया जाता है। और एक नई चीज़ जो SSC लेटली कर रहा है वो आपसे मंथ भी पूछता है, और हिंदू कैलेंडर के हिसाब से आपसे मंथ पूछा जाता है, यानी कि मार्च अप्रैल नहीं पूछेगा, ये पूछेगा आपसे माह में बनाते हैं, पोह में मनाते हैं, तो आपको हिंदू कैलेंडर के मंथ्स भी पता होने चाहिए। उनको आप लिखें और अच्छे से उनको याद करें ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, क्योंकि मोस्टली बच्चों को हिंदू कैलेंडर के मंथ नहीं पता है और हमें जो है यूजुअल जो कैलेंडर हमारे पास होता है उसी के पता होती हैं। फिर आता है डांस फॉर्म्स और रिलेटेड पर्सन, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जो हमारी क्लासिकल डांस फॉर्म्स है उससे रिलेटेड कौन सा पर्सन है।
एक एक चीज़ आपको ट्रिक के साथ याद करनी पड़ेगी तभी आप आंसर कर पाएंगे। इसके बाद आ जाता है म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट, और उससे पहले देखिए जैसे एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ, तेरह ताली, ये आप बताइए कि आ, किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है तेरह ताली और कहाँ ये डांस फॉर्म होती है, ये आप मुझे बताना अगर आपको पता है तो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ऐसे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। और फिर आ जाते हैं national park, wild life sanctuaries, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, नंबर भी पता होना चाहिए, किस स्टेट में कौन सा है ये भी पता होना चाहिए, और उस पर्टिकुलर नेशनल पार्क की स्पेशलिटी क्या है वो भी पता होना चाहिए। फिर आता है रिवर सिस्टम, आपको सारी रिवर्स उनकी ट्रिब्यूटरीज क्या है, और तीन सिस्टम है जैसे कि Indus river system, Ganga river system और ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम, इन तीनों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। फिर हाईवेज़, वाटरवेज़ और एयरवेज़, एक वाटरवे का क्वेश्चन भी SSC ने पूछ लिया था, तो देखिए ये बहुत अनप्रडिक्टेबल है, कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको इंपॉर्टेंट हाईवेज़, वाटरवेज़ और एयरवेज़ भी पता होना चाहिए। क्रॉप सिस्टम आपको पता होना चाहिए, तीन प्रकार की होती है हमारे पास, जैसे रबी, खरीफ और जैद, इनमें कौन सी क्रॉप्स होती हैं। अगर आपको क्रॉप का नाम दे दें तो आपको डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए कि कौन से सीज़न की क्रॉप है, ये आपको पता होना चाहिए। यूनेस्को हेरिटेज साइट्स भी आपको पता होना चाहिए, ये गलती से बाइट दिख रहा है पर ये साइट्स ही हैं, कौन सी है, कौन से ईयर में आई, जैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट 1983 में कौन सी आई, काफ़ी थी उस टाइम, तो आपको वो पता होना चाहिए कितनी टोटल यूनेस्को हेरिटेज साइट है और इस साल कितनों को ऐड किया गया, वो भी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आ जाता है जीआई टैग्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि ये जीआई टैग जिस चीज़ को मिला है उसका आपको नाम होगा और फिर आपको पता होना चाहिए किस चीज़ से रिलेटेड है, कौन से स्टेट में है, मैक्सिमम जीआई टैग कौन से स्टेट को मिले हैं, वो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। Census 2011 very very important in depth question आपसे पूछे जाते हैं, तो आपको ये तो बहुत अच्छे से ही करना पड़ेगा। बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चन जब मैंने ये किए थे तो मैंने नोट्स बनाए थे, तो मैं आपसे वो ज़रूर शेयर करूँगी जब टाइम आएगा। बजट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बजट के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे एएओ के लिए, यानी कि अगर आप असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तो उसके मेंस में आपसे अधिकतर इसके क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं डायरेक्ट कि किसको क्या एलोकेट हुआ, एलोकेशंस आपसे पूछ ली जाती हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, तो आपको बजट भी करना पड़ेगा। इकोनॉमिक सर्वे इंपॉर्टेंट रेट्स आपको पता होने चाहिए। इसके बाद में आरबीआई की इंपॉर्टेंट टर्म्स क्या है, उनके रेट्स क्या हैं, जैसे कि C R R, S L R, B R, R R R, ये भी आपको पता होना चाहिए। इन सब की जानकारी रखनी है आपको और इन सब चीज़ों को नोट डाउन करते हुए चलना है। इसी के साथ में देखिए जैसे जीडीपी हो गया, प्रोजेक्टेड क्या है, एक्चुअल क्या है, वो भी आपसे पूछ ली जाती हैं। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के प्रोजेक्शन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। नया पार्लियामेंट, उससे रिलेटेड फैक्ट्स क्या हैं, पुराने वाले के क्या थे, कंपैरिजन आपको पता होना चाहिए कि शेप में बना है, किसने बनवाया है, ये सब भी आपको पता होना चाहिए। अभी हाल ही में आपको पता है राम मंदिर का उद्घाटन हुआ, तो आपको उसकी हिस्ट्री क्या थी, कॉन्फ्लिक्ट कैसे हुआ, ईयर के हिसाब से आपको केसेस और उससे रिलेटेड पर्सन और फैक्ट आपको पता होना चाहिए।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी में हमने बहुत सी चीज़ें कवर की हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपको पता होना चाहिए। आपके पास कोई ऐसी बुक होनी चाहिए जिसमें सारे आर्टिकल्स मेंशन है और उसमें से कौन से इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको जल्दी बता दूंगी, तो आपको वो एकदम से पता होना चाहिए। अभी देखिए एचसीएस में भी एक क्वेश्चन पूछा गया था इसी साल के एग्जाम में, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड आर्टिकल पूछे थे, तो डायरेक्ट आर्टिकल्स है उसमें सब सेक्शन है ही नहीं, पर एचसीएस में क्वेश्चन पूछा गया सब सेक्शन के साथ में, यानी कि सारी स्टेटमेंट गलत हो गई। तो आर्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इंपॉर्टेंट बिल्स क्या है, अमेंडमेंट्स कौन सी हुई हैं वो भी पता होने चाहिए। वैसे तो हम पॉलिटी में कर चुके हैं, लेकिन न्यू अमेंडमेंट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हो गए, रिलीजियस प्लेसेस हो गए, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, लेकिन इसके अलावा भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो सकते हैं जो कि हम विद Practice ऐड करते जाएंगे। जैसे कि माउंटेन्स हो गए, माउंटेन्स के बाद में प्लेट्यू हो गए, रिवर्स हो गई, यानी कि जो भा-, भारत की रिवर्स नहीं है, बाहर की जो रिवर्स हैं वो आपको पता होना चाहिए, वाटरफॉल्स आपको पता होनी चाहिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो विद Practice हम ऐड करते जाएंगे, जो जो चीज़ें बाद में आएंगी। अब देखिए हमने समझ लिया कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है। स्टैटिक हमने बुक से किया जिसमें हमने साथ के साथ सेक्शन कवर किए, history, polity, geography, economics, science और साइंस के तीनों सेक्शन बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स। इसके अलावा करंट का अफेयर, यानी कि करंट अफेयर हमें करना है पूरा एक साल का, सितंबर टू सितंबर, और उसी करंट अफेयर का स्टैटिक भी हमें पता होना चाहिए, जिसके मैं आपको नोट्स भी बनवाती हूँ कि आप नोट्स बनाया करें फाइनल Revision के लिए। इन शॉर्ट हमें सबसे पहले syllabus करना था, करंट और स्टैटिक को पूरा करना था, और Practice में हमें sectional papers, chapter test, sectional test देने थे, और फिर हमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करना है जो हम Practice में करते रहेंगे। और लास्ट स्टेप हमारा हो जाएगा Revision का, जो कि हम रिवाइज़ करेंगे जितना भी हमने पढ़ा है, यानी कि स्टैटिक और उसके बाद में सेक्शनल पेपर्स में जो हमने नोट डाउन की चीज़ें, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, और Revision हमारा आखिरी स्टेप होगा एग्जाम से पहले का। यानी कि ये सारी चीज़ें हमें जीके में करनी पड़ेगी, तब जाकर हमें कॉन्फिडेंस आएगा और हमारा जीके जो है कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसे करना है। अब मैं बताती हूँ कब करना है। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम करेंगे Practice सीरीज़ में। विद Practice हम साथ के साथ ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करते हुए चलेंगे और एक एक चीज़ को कंप्लीट करने के बाद में Revision करना स्टार्ट कर देंगे। अगर फिर भी आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और आपको कोई भी पीडीएफ, नोट्स या लिंक चाहिए तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। टेलीग्राम की लिंक आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। टेलीग्राम पर ऑलरेडी काफ़ी पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, मेरी मेन बुक की सारी पीडीएफ अवेलेबल है, हैंड रिटन नोट्स की पीडीएफ अवेलेबल है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको ईजिली मिल जाएगी एक्सेस। बस आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। पढ़ते रहिए, कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एग्ज़ाम हमारा बहुत नज़दीक है और बहुत सी चीज़ें अभी हमें पढ़नी है। I hope इस वीडियो ने आपकी हेल्प की। Har Har Mahadev.